Hello, good evening everyone, this side Simran, welcome back to my channel. So मैं आप लोग को ये बताना चाह रही थी, जैसे कि हम सबको पता है कि आज Bcom.Hons 6th semesters की क्लासेस थी ऑफलाइन मोड में। सो बेसिकली आज क्या क्या हुआ मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहला क्वेश्चन सबके माइंड में आ रहा है कि हमारे पास मैसेज नहीं आया है तो क्या हम जा सकते हैं या नहीं। तो हाँ, आप जा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं अगर आपको मैसेज नहीं आया हो तो। सिर्फ आपको मैंडेटरी है आपका आई कार्ड ले जाना और मास्क, ये दो आपको मैंडेटरी है। मास्क आपका रहना चाहिए आपके पास, साथ साथ आपका आई कार्ड आपके पास अवेलेबल होना चाहिए, तो आपको एंट्री मिल जाएगी। सेकंड क्वेश्चन आ रहा है कि कौन से रूम में जाना है, कैसे पता चले। तो बेसिकली आप जैसे पहले करते थे, एंट्री करते थे, अपने आई कार्ड से रजिस्टर पे अपना नंबर, अ, लिखते थे, यानी कि अपना एस ओ एल का जो रोल नंबर आपका है वो मेंशन करते थे और आप आगे चले जाते थे। सेम वैसे ही आपको अभी भी करना है। साथ साथ आपका रूम नंबर मैं बता देती हूँ। सबसे पहले आपको जो रूम मिले हैं वो है रूम नंबर 6, 12, 13 एंड 19। आपको कॉलेज जो पहुँच जाना है, एनी हाउ 9 बजे से पहले पहले वैसे कोशिश करना आप कॉलेज पहुँच जाएँ, वैसे 9 बजे आपको पहुँच जाना है। आपकी क्लासेस सुबह 9 बजे से लगेंगी। मैंने, अ, ट-, मेरे पास टाइम टेबल अवेलेबल है, तो मैं आपको ये बता देती हूँ। जैसे कि क्लासेस आपकी लगेंगी मार्च 6, 13, 20 एंड 27, अप्रैल 3, 10, 17, 24, मई 1, 7, 8, ये डेज आपके हैं जिसमें क्लासेस लगेंगी। इसके साथ साथ जैसे एक मैं आपको वन सीरियल बता देती हूँ, जैसे for example room number 6 है, तो जो रूम नंबर 6 में बैठे हैं उनको चेंज करने की बार बार ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उनके मॉर्निंग में वो नाइन ओ क्लॉक पे जैसे वो जीएसटी की क्लास लेते हैं, फिर 9:55 पे वो ऑडिट की क्लास ले लेंगे, फिर 10:50 के आसपास वो अपना इंडस्ट्रियल रिलेशन की क्लास ले लेंगे और 4:45 पे उनकी इंटरनेशनल बिजनेस की क्लास होगी। सो बेसिकली आपको क्लासेस चेंज नहीं करनी है, अलग-अलग रूम में नहीं जाना है, आप एक क्लास में रहेंगे, आपकी क्लास हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन कि आज क्या-क्या हुआ होगा, तो मैं आपको बता देती हूँ। आज ज़्यादा कुछ नहीं हुआ बेसिकली, मतलब जैसे कि अलग-अलग क्लासेस हैं तो उस बिहाफ में बता देती हूँ। कुछ क्लासेस में आपके तो सारी अटेंड नहीं हुई है क्लास, लेकिन कुछ क्लासेस में आपको सिलेबस बताया गया है। जैसे कि आपका रूम नंबर 6 में आपको बुक्स बता दी गई हैं कि कौन-कौन से ऑथर्स की बुक आपको यूज़ करनी है। तो मैं आपको वन बाय वन ऑथर्स के बारे में बताती चलूँगी, साथ-साथ ये बता देती हूँ कि सिर्फ सिलेबस डिस्कस हुआ था, इससे ज़्यादा कुछ नहीं हुआ है। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ। अब जैसे आपका मे-, मैंने अभी स्क्रीन जो ओपन कर रखी है, ये है ओपन है मेरे पास फंडामेंटल्स ऑफ इन्वेस्टमेंट। जैसे इसके लिए बताया नहीं गया है कि ये बुक आप प्रेफर करें, लेकिन ये अच्छी बुक है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आगे कोई मैसेज आता है तो मैं ज़रूर आपको बता दूंगी। इंटरनेशनल बिजनेस के लिए ये बुक बहुत अच्छी है, आप इसको चाहे तो प्रेफर कर सकते हैं। इसके बारे में भी आगे से नहीं बताया गया है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि नेक्स्ट क्लास में अगर जैसे ही आगे से कुछ बताया जाता है मैं आपको वीडियो के थ्रू अपलोड कर दूंगी।
आपके ऑडिट के लिए सी बी गुप्ता सर की बताई गई थी, तो आपको ये प्रेफर के लिए बताया गया है आगे प्रोफेसर से, तो आप इसको प्रेफर कर सकते हैं। साथ साथ आपका सब्जेक्ट होता है इंडस्ट्रियल रिलेशन लेबर लॉ का, उसके लिए जे पी शर्मा सर की बताई गई थी, आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आपकी जीएसटी एंड कस्टम लॉ के लिए डॉक्टर के एम बंसल जी के बारे में बताया गया था, इनकी बुक आप प्रेफर कर सकते हैं। तो वीडियो बस इतना ही था। अगर आपकी कोई क्वारी रही होगी तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स के थ्रू बताएं। चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसका नेक्स्ट पार्ट मैं अपलोड कर सकूं, जो भी आपकी क्लासेस में अपडेट्स होंगी मैं आपको बता सकूं। उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you.